Hello and welcome, great academy के ऑनलाइन पोर्टल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लेके आ रहे हैं आप लोगों के लिए महाबली योद्धा सीरीज। ये इस सीरीज का दूसरा पार्ट है जिसमें हम आप लोगों को पंद्रह सौ क्वेश्चंस करवा रहे हैं। ये सीरीज आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है बच्चों। इस बात को आप लोग नोट कर लीजिए, इससे एग्जाम में आपके निन्यानवे परसेंट क्वेश्चंस आएंगे ही आएंगे। जो भी प्रिपरेशंस हम लोग करवा रहे हैं D F C C I L में, history of Indian railways, marketing, economics और सी आर एम की, इन सब की आपके मोस्ट सिलेक्टिव क्वेश्चंस ही करवाए जाएंगे। और जो बच्चे ये डाउट पूछ रहे हैं कि जनरल साइंस में क्या पढ़े हैं क्या नहीं पढ़े हैं, आप लोग एकदम बेफिक्र हो जाइए, उसके भी सारे मोस्ट सिलेक्टिव क्वेश्चंस ही करवाए जाएंगे ताकि आप लोग अपने एक्यूरेसी और एफिशिएंसी को बढ़ा सकें, जल्दी से जल्दी क्वेश्चंस को आप लोग एग्जाम में अटेम्प्ट कर सकें। इस सीरीज को आप लोग बहुत ही सीरियसली लीजिएगा, ये बहुत ही आप लोगों के लिए फ़ायदेमंद होने वाला है। जो बच्चे कहीं से भी टेस्ट सीरीज सॉल्व कर रहे हैं, अपने आप को जज नहीं कर पा रहे हैं, तो ये आपको जजमेंट में बहुत ही हेल्प करने वाला है। जिन बच्चों ने कॉपी पेन नहीं लिया है तो तुरंत लेके आ जाइए और जल्दी से अटेम्प्ट करिए क्वेश्चंस को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, process of manage information about customer to maximise loyalty is said to be. इसका आंसर है कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट। नंबर्स को आप लोग जोड़ते रहिएगा, हमें लास्ट में कमेंट करके जरूर बताइएगा और हर क्वेश्चन में आपको दो ही सेकंड मिलेंगे, इस बात का आप लोग ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, customer life time purchase that generate net present value of future profit streams is called. Customer life time value, ये मैंने आपको लेक्चर थर्ड में बताया है कि कस्टमर लाइफ टाइम वैल्यू क्या होता है। जो भी कस्टमर्स होते हैं वो हाइपोथेटिकली हम लोग उसको इमेजिन कर लेते हैं कि हमारे पास लाइफ टाइम रिटेन रहेगा, तो वो उसमें रिटेंशन रेट और सर्वाइवल रेट भी निकालते हैं। तो इस बात पे आप लोग ध्यान दीजिएगा और हमारे लेक्चर्स को जरूर फॉलो कीजिएगा। जो बच्चे अटेम्प्ट नहीं कर पा रहे हैं हमारे लेक्चर्स को फॉलो कीजिए, सारे क्वेश्चंस आपको बहुत ही ईजी लगेंगे और जल्दी से जल्दी आप लोग अटेम्प्ट कर पाएंगे। Next question, total customer benefit includes. इसका आंसर है ऑल the above. तो टोटल कस्टमर प्रॉफिट बेनिफिट क्या होता है? प्रोडक्ट बेनिफिट भी आएगा उसमें, सर्विस बेनिफिट जो कंपनी सर्विस दे रही है उसका क्या बेनिफिट हुआ उसको, उसके इमेज का क्या उसको बेनिफिट मिला, तो ये सारे जो हैं टोटल कस्टमर बेनिफिट्स में इंक्लूड होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, any occasions on which a brand or a product is encountered by end customer is called. इस क्वेश्चन में आप लोग ध्यान दीजिएगा, बहुत ही सोच समझ के आंसर दीजिएगा। इसका आंसर है कस्टमर टच पॉइंट, मतलब कस्टमर जो है हमारे पास किस जरिए से आया, वो फेसबुक के जरिए आया या यूट्यूब के जरिए आया या हमारे कंपनी के वेबसाइट के वेबसाइट में प्रोडक्ट का ऐड देख के आया। नेक्स्ट पॉइंट है, record which is based on a business customer past purchase, sales price and who is is classified as.
इसका आंसर है बिजनेस डाटाबेस। तो जो बिजनेस डाटाबेस होता है इसमें हम लोग बिजनेस ऑफ कस्टमर, मतलब जिस कस्टमर से हम लोग बिजनेस कर रहे हैं, जो भी पास्ट रिकॉर्ड होता है कस्टमर का वो बिजनेस डाटाबेस में आता है। करेंट जो डाटा होता है, जो कि करेंटली हमारा बिजनेस चल रन कर रहा है, वो कस्टमर डाटाबेस में आता है। बिजनेस डाटाबेस में पास्ट रिकॉर्ड को हम लोग कैलकुलेट करते हैं और प्रॉफिट भी निकालते हैं कि हमारा बिजनेस में प्रॉफिट हुआ कि लॉस हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, company's monetary time and energy cost all are included in. इसका आंसर है टोटल कस्टमर कॉस्ट। जो जो भी कंपनी की मॉनेटरी है, टाइम है, मतलब कंपनी का जो पैसा है उसका जो टाइम है और जो प्रोडक्ट में वो एनर्जी खर्च कर रहा है, जो भी उसका कॉस्ट लग रहा है, सारी चीज़ें जो है टोटल कस्टमर कॉस्ट में इंक्लूड करके हमें प्रोडक्ट को वो बेचता है, तो ये टोटल कस्टमर कॉस्ट में जुड़ जाता है। तो इसको आप लोग समझ लीजिएगा कि जो भी कंपनी जो पैसा लगाती है किसी भी प्रोडक्ट पे या टाइम जो उस पर वेस्ट करती है बेचने में, तो सारी चीज़ों का जो पैसा है वो कस्ट प्रोडक्ट में जोड़ देती है, तो वो टोटल कस्टमर कॉस्ट में जुड़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, dash is the study of how individuals, groups and organisations select, buy, use and dispose of goods, services, ideas और experience to satisfy their needs and wants. तो ये सारी चीज़ें जो है वो कस्टमर बिहेवियर में आती हैं। तो इसका आंसर कस्टमर बिहेवियर है। जो भी किसी भी इंडिविजुअल्स के आइडियाज़ को या उसके सर्विसेज को जब हम स्टडी करते हैं या उसके एक्सपीरियंस को, उसकी नीड्स को, क्या वो चाहता है, तो सारी चीज़ें कस्टमर बिहेवियर में आती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, this is the processing of data about customers and their relationship with the enterprise in order to improve their enterprise future sales and service and lower cost. इसका आंसर है सी आर एम एनालिटिक्स। मतलब सी आर एम में जो एनालिटिक्स का हम लोग एनालाइज एनालिसिस करते हैं, उसमें क्या करते हैं, किसी भी एंटरप्राइज या कंपनी से, कंपनी जो होती है वो कस्टमर को कस्टमर से रिलेशनशिप को इंक्रीज करके फ्यूचर में अपने सेल्स को बढ़ाती है और कस, कस्टमर के कस्टमर के प्रति सर्विस को बढ़ाती है और अपने कॉस्ट को लो करती है ताकि प्रॉफिट्स को गेन कर सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सी आर एम स्टैंड्स फॉर। ये आप लोग जानते होंगे, जल्दी से इसको अटेम्प्ट कर लीजिए, customer relationship management. Next question है, B to B stand for. इसका आंसर है business to business. B to B जो है बिजनेस टू बिजनेस, इसके इसका फुल फॉर्म है, इसको आप लोग डायरेक्टली याद कर लीजिएगा। B to C stands for, इसका आंसर है बिजनेस टू कंज्यूमर या कस्टमर। अगला क्वेश्चन है B to G stand for. इसका आंसर है बिजनेस टू गवर्नमेंट। ये जितने भी शॉर्ट फॉर्म्स हैं इसको आप लोग डायरेक्टली याद कर लीजिएगा, ये बहुत ही आसान है। और अपने नंबर्स को आप लोग जोड़ते चलिए, जल्दी जल्दी अटेम्प्ट करिए और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है C to C stands for. इसका आंसर है consumer to consumer. Next question है what are the C R M technology component. तो ये सारे सी आर एम के कंपोनेंट हैं। फ्रंट ऑफिस सॉल्यूशन हो, चाहे इंटरप्राइज एप्लीकेशन इंटीग्रेशन हो यानी कि E A Is for C R M, या C R M in the back office हो, ये सारे सॉल्यूशंस के लिए सी आर एम टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होता है। ये आप लोग समझ चुके होंगे सी आर एम पढ़ते पढ़ते। नेक्स्ट क्वेश्चन है dash uses sophisticated mathematical and statistical techniques such as networking and cluster analysis. इसका आंसर डाटा माइनिंग। तो डाटा माइनिंग में हम लोग नेटवर्किंग और क्लस्टर एनालिसिस का टेक्निक यूज़ करके डाटाज को निकालते हैं। ये आपको लेक्चर थर्ड में मिलेगा कि डाटा माइनिंग क्या होता है, मैंने उसमें डिटेल में बताया है। आप लोग उस लेक्चर्स को फॉलो कीजिए। जो बच्चे अटेम्प्ट नहीं कर पा रहे हैं या सी आर एम नहीं पढ़े हैं, प्लीज़ उसको फॉलो कीजिए ताकि आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो सकें और जल्दी से जल्दी आप क्वेश्चंस का आंसर दे सकें। अगला क्वेश्चन है this is the central point in the enterprise from which all customer contacts are managed. तो इसका आंसर है कॉन्टैक्ट सेंटर। लास्ट वीडियो मैंने आपको बताया है कि इस लेक्चर नंबर सेवन कि कस्टमर कॉन्टैक्ट जो है ये कॉन्टैक्ट सेंटर द्वारा मैनेज किया जाता है। अगला क्वेश्चन है this is the practice of dividing a customer base into a groups of individual that are similar in specific ways. मतलब ग्रुप्स में डिवाइड करने पे जो उनका हम लोग कैटेगरी बनाते हैं वो सिमिलर होते हैं किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे, relevant to marketing such as age हो गया, जेंडर हो गया, इंटरेस्ट हो गया, spending habits and so on. तो ये किस में आता है? इसका आंसर है कस्टमर सेगमेंटेशन। जब हम लोग कस्टमर का सेगमेंटेशन करते हैं, अलग अलग कस्टमर्स को डिवाइड करते हैं एज के हिसाब से, जेंडर के हिसाब से, तो ये सब कॉमन पॉइंट्स हैं। जिस जिस कस्टमर का जो एज होगा उस ग्रुप में वो इंक्लूड होता चला जाएगा, तो उसका डाटा जो है हम लोग स्टोर कर लेंगे। अगला क्वेश्चन है the type of website that engages consumers in interactions that will move them closer to a direct purchase is known as dash website.
मतलब डायरेक्ट परचेज के लिए किस वेबसाइट का इस्तेमाल होता है, ये आप लोग ध्यान दीजिए इस क्वेश्चन पे। इसका आंसर है इंटरैक्टिव वेबसाइट। तो जो भी <clears throat> company जो है डायरेक्ट कस्टमर से इंटरेक्ट करती है तो वो इंटरैक्टिव वेबसाइट के द्वारा किया जाता है। प्रोडक्ट्स का हम लोग डायरेक्ट एडवर्टाइज करते हैं और डायरेक्टली वहाँ से सेल कर देते हैं। अगला क्वेश्चन है, when preparing a website, जब हम लोग वेबसाइट बनाते हैं या डिज़ाइन करते हैं, should ensure that the site enables user to user communication, this design feature is known as, क्या कहा जाता है? इसका आंसर है कॉन्टेक्स्ट। जब भी हम लोग कोई भी वेबसाइट तैयार करते हैं या डिज़ाइन करते हैं तो हम लोग ये दे, देखते हैं कि जो यूज़र्स हैं वो अप, अपने ही में बात कर पा रहे हैं कि नहीं। जैसे मान लीजिए हम एक किसी भी कंपनी के यूज़र हैं, उसके वेबसाइट को चला रहे हैं और एक बंदा और है जो उस कंपनी को चला रहा है जिसको हम नहीं जानते हैं, तो उस वेबसाइट के ज़रिए हम उससे बात कर सकते हैं, कम्युनिकेट कर सकते हैं और प्रोडक्ट्स के बारे में जान सकते हैं कि कैसा है, अगर उसने इस्तेमाल किया है या वो ख़रीदने के बारे में सोच रहा है। तो ये कम्युनिकेशन का जो सपोर्ट है, ये सर्विस जो प्रोवाइड की जाती है, तो ये इसका हम इसको हम लोग इस फीचर्स को हम लोग कॉन्टेक्स्ट बोलते हैं। इस पर आप लोग ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, this is a systematic approach to a to the gathering, consolidation and processing of a customer data both for customer and potential customer that is maintained in a company's database. इसका आंसर है डाटाबेस मार्केटिंग। तो जो भी डाटाबेस से जो भी जुड़ा हुआ होगा डाटाबेस से क्वेश्चन कि हम डाटाबेस को कंपनी से कैसे मैनेज करते हैं, तो वो डाटाबेस मार्केटिंग में आएगा। सी आर एम है ही उसी के लिए कि डाटाबेस को हम किसी भी कंपनी से डाटाबेस को मैनेज कर सके, उसको हैंडल कर सके। अगला क्वेश्चन है, सी आर एम प्रोसेस बिगिंस, कब चालू होता है सी आर एम प्रोसेस? इसका आंसर है after sale and before sale, यानी कि सेल्स से पहले भी हमको सी आर एम का इस्तेमाल करना होता है और सेल्स के बाद भी करना होता है, तो दोनों चीज़ों के लिए हम सी आर एम का इस्तेमाल करते हैं। अगला क्वेश्चन है, a sales person who has a customer relationship selling product is said to be involved in. इसका आंसर है क्रॉस सेलिंग, यानी कि अगर हम किसी कस्टमर के साथ रिलेशनशिप मेंटेन करके रखे हैं, हम कंपनी के साथ उस कस्टमर का बिहेवियर अच्छा है, रिटेन है, तो उसको हम अगर कोई भी प्रोडक्ट देंगे कि सर ये भी ले लीजिए साथ में, ये आपके लिए फ़ायदेमंद होने वाला है, आपके डेली लाइफ में यूजेबल होने वाला है, तो इससे हम क्रॉस सेल करते हैं जब किसी एक प्रोडक्ट के साथ दूसरे प्रोडक्ट को हम लोग बेच दें। ये मैंने आपको लेक्चर फोर्थ में बताया है, इसमें आप ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, सी आर एम is dash.
इसका आंसर है कस्टमर सेंट्रिक, यानी कि सी आर एम सॉफ्टवेयर जो कंपनी इस्तेमाल करती है या कोई भी इंटरप्राइज या छोटे बड़ी कंपनी जो भी इस्तेमाल करती है, तो ये टोटली कस्टमर पे ही फोकस करता है, क्योंकि इसका नाम ही है कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट, तो ये कस्टमर सेंट्रिक होगा। अगला क्वेश्चन है what is the last stage of consumer decision process. Last stage क्या होता है किसी भी कंज्यूमर के डिसीजंस जब वो लेता है प्रोडक्ट को खरीदते समय? इसका आंसर है पोस्ट परचेज बिहेवियर, यानी कि जब वो प्रोडक्ट को ले चुका है उसका बिहेवियर कैसा है उस पर डिपेंड करता है। अगला क्वेश्चन है ई बिजनेस स्टैंड फॉर। ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, ये आप ये क्वेश्चंस को आंसर आप लोग जानते होंगे, तो जल्दी से आंसर इसका दे दीजिए। इसका आंसर है इलेक्ट्रॉनिक बिजनेस। अगला क्वेश्चन है customers begins able to buy products and services on the internet is a result of. मतलब जब कोई भी कस्टमर किसी प्रोडक्ट को इंटरनेट से ख़रीदता है या ऑनलाइन ख़रीदता है, आज सारी सर्विसेज जो है ऑनलाइन ही प्रोवाइड की जाती है। आजकल जो हम लोग अमेजॉन या फ्लिपकार्ट से जो भी प्रोडक्ट्स लेते हैं तो हमें जो भी सर्विसेज दी जाती है, मान लीजिए हम ए सी खरीदे तो हमारे घर पे वो प्रोडक्ट आ गया और जो सर्विसेज है उस सर्विस के लिए जो आ, मतलब जो भी आते हैं यहाँ पे सर्विस प्रोवाइड करने के लिए, उसकी रिपेयरिंग के लिए या उसका सेटअप करने के लिए, इंस्टॉलेशन के लिए, तो वो कंपनी द्वारा ऑनलाइन ही भेज देते हैं, हमें कहीं जाना नहीं पड़ता है। तो ये सारी जो है इसका आंसर है ई बिजनेस, जिसका फुल फॉर्म मैंने पिछले क्वेश्चंस में आप लोगों ने किया। तो ई बिजनेस में ये सारी चीज़ें आती हैं। अगला क्वेश्चन है internet is used in a business to, किस लिए करते हैं हम लोग, किसी भी बिजनेस में इंटरनेट का इस्तेमाल क्यों किया जाता है? ये तो बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, जल्दी से आप लोग इसको आंसर दे दीजिए, सभी जानते होंगे इसका answer. Speed of business process, अपने बिजनेस को जल्दी से जल्दी बढ़ाने के लिए, इंक्रीज करने के लिए। अगला क्वेश्चन है first open source software C R M for a C R M was launched whose name is Sugar C R M. जिस सॉफ्टवेयर का नाम शुगर सी आर एम था, कब लॉन्च किया गया था? इसका आंसर है दो हज़ार चार। ये मैंने आपको सेकेंड लेक्चर में बताया है जब सॉफ्टवेयर एवोल्यूशंस को पढ़ाया था, इसको आप लोग ध्यान दीजिएगा। जो बच्चे लेक्चर्स को नहीं फॉलो कर रहे हैं, लेक्चर्स को फॉलो कीजिए, इससे आपको क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने में बहुत ही आसानी होगा। और नंबर्स को जोड़ते जाइएगा, इसको भूलिएगा नहीं आप लोग, नंबर्स को जरूर जोड़िएगा, लास्ट में कमेंट्स बॉक्स में बताइएगा हमें। In nineteen ninety three first C R M product launched by a Tom Siebel, उसका नाम क्या था? इसका आंसर है सिबल सिस्टम। ये भी मैंने आपको सॉफ्टवेयर एवोल्यूशन में पढ़ाया है। अगला क्वेश्चन है first mobile C R M app launched by a Siebel system in nineteen ninety nine is, कौन सा ऐप लॉन्च किया था पहला मोबाइल सी आर एम ऐप?
इसका आंसर है सिविल सेंस हैंडल्ड। आप सभी लोगों ने क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर लिया होगा। जल्दी से हमें नंबर जोड़ के बता दीजिए ताकि हमें ये आइडिया मिल सके कि किस तरह के क्वेश्चंस हम लेके आए आप लोगों के लिए। Thank you for watching my video. मिलते हैं सीरीज के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।